आज हम डिस्कस करेंगे सेकेंड सेमेस्टर का सब्जेक्ट pathophysiology का question paper with solution. मतलब question paper तो हम देखेंगे ही, साथ साथ उसका solution क्या रहेगा वो भी हम देखेंगे। सो, ये जो question paper है मार्च 2021 का question paper है। सो फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है हाइपरट्रॉफी। सो इसके अंदर ये बताना है कि हाइपरट्रॉफी क्या होता है। तो हाइपरट्रॉफी का मतलब होता है सेल साइज़ का इंक्रीज होना, इसे हाइपरट्रॉफी कहा जाता है। एंड ये जो टॉपिक है ये आता है एडाप्टिव चेंजेस जो होते हैं मॉर्फोलॉजी के सेल इंजरी के अंदर, उसके अंदर ये टॉपिक आता है। नेक्स्ट आता है एसिडोसिस। एसिडोसिस हम सिंपली इस वर्ड से पता लगा सकते हैं कि जो पीएच है वो एसिडिक हो गया तो उसे एसिडोसिस कहा जाता है। इलेक्ट्रोलाइट का इम्बैलेंस होकर के पीएच जो है वो एसिडिक हो जाता है, मतलब सेवन से कम पीएच हो जाता है तो इसे एसिडोसिस कहते हैं। नेक्स्ट आता है एक्यूट रेनल फेलियर। तो एक्यूट रेनल फेलियर क्या होता है, ये एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके अंदर किडनी जो होती है वो अचानक से ब्लड फिल्टर नहीं कर पाती है। तो ये जो होता है कुछ घंटों से कुछ दिन में डेवलप होता है। नॉर्मली ये उन लोगों में होता है जो पहले से ही बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं, पहले से हॉस्पिटलाइज होते हैं, उनके अंदर ये होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट आता है एनीमिया। एनीमिया क्या होता है, हेल्दी रेड ब्लड सेल्स का कम होना जो है वो एनीमिया कहलाता है। ये भी अलग अलग टाइप का हो सकता है, जैसे कि आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया मतलब आयरन की कमी की वजह से होता है, मेगालोब्लास्टिक एनीमिया जो कि विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी की वजह से होता है। नेक्स्ट आता है गाउट। सो गाउट क्या होता है ये बताना है। तो इन्फ्लामेटरी आर्थराइटिस जो कि डिफेक्टिव मेटाबॉलिज्म की वजह से होती है उसे गाउट कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि यूरिक एसिड क्रिस्टल्स जो है वो जमा होने लग जाते हैं टिश्यूज़ के अंदर एंड बॉडी के फ्लूइड्स के अंदर, तो इस डिजीज़ को जो है गाउट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है what is congestive heart failure. तो congestive heart failure क्या होता है, हार्ट फेलियर जिसके अंदर हार्ट जो होता है वो प्रॉपर जो है सर्कुलेशन ऑफ ब्लड नहीं कर पाता है बॉडी के अंदर, उसे congestive heart failure कहा जाता है। नेक्स्ट आता है what are joint disorders. तो जॉइंट डिसऑर्डर्स क्या होते हैं ये बताना है। तो जॉइंट डिसऑर्डर्स क्या होते हैं कि जॉइंट्स के अंदर कोई भी डिफॉर्मिटी आ गई तो उसे जॉइंट डिसऑर्डर कहा जाता है। जैसे कि एग्जांपल हो गया रूमेटॉइड आर्थराइटिस, गाउट, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ये सब जॉइंट डिसऑर्डर्स के ही एग्जाम्पल है। Next is what do you mean by cell death. Cell death का क्या मतलब होता है, अगर अगर जो सेल है उसकी बॉडी के अंदर और ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तो वो सेल जो है वो सुसाइड कर लेता है, अपने आप ही जो है उसकी डेथ हो जाती है, तो इसे सेल डेथ कहा जाता है। इसे एपोप्टोसिस, ऑटोफेजी, नेक्रोसिस कुछ भी कहा जा सकता है। नेक्स्ट आता है right role of inflammation. So inflammation का क्या रोल होता है, इन्फ्लामेशन का ये रोल होता है कि जो इनिशियल कॉज होता है सेल इंजरी का एंड जो नेक्रोटिक सेल्स जो प्रेजेंट रह जाते हैं जिस जगह पर इंजरी हुई होती है उस सबको क्लियर आउट करने का काम जो है वो इन्फ्लामेशन का होता है एंड साथ में रिपेयर जो है उसे भी शुरू कर देता है inflammation. Next is define S T D. So S T D क्या होती है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती हैं जो कि सेक्सुअल कॉन्टैक्ट की वजह से ट्रांसमिट होती है। इसके एग्जांपल्स हैं एड्स एंड गोनोरिया एंड और भी एग्जांपल्स हैं। नाउ सेक्शन बी का फर्स्ट क्वेश्चन है give different types of inflammations, explain mechanism of inflammation in detail with examples. So इसके अंदर सबसे पहले तो अलग अलग टाइप के इन्फ्लामेशन बताने हैं, देन मैकेनिज्म ऑफ इन्फ्लामेशन को जो है डिटेल में एक्सप्लेन करना है। सो, अलग अलग टाइप के एग्जाम्पल्स क्या क्या होते हैं इन्फ्लामेशन के अलग अलग types, acute inflammation and chronic inflammation. Acute inflammation जो है ये शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, कम टाइम के लिए होता है एंड बॉडी जो अपने आप रिपेयर हो जाती है। बट जो क्रॉनिक इन्फ्लामेशन होता है, जब जो पॉजिटिव एजेंट है हमारी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा टाइम तक रह जाता है तो जो है क्रॉनिक इन्फ्लामेशन हमारी बॉडी के अंदर होती है। अब इसका मैकेनिज्म क्या रहता है, तो एक्यूट इन्फ्लामेशन जो है इसके अंदर कुछ वस्कुलर इवेंट्स होती है, देन सेलुलर इवेंट्स होते हैं, इस तरीके से ये हमारी बॉडी के अंदर होता है। एंड जो क्रॉनिक इन्फ्लामेशन है इसके अंदर मोनोन्यूक्लियर सेल का इन्फिल्ट्रेशन होता है, नेक्रोसिस होती है, देन कुछ प्रोलिफेरेटिव चेंजेस होते हैं, इस तरीके से जो है इन दोनों का मैकेनिज्म होता है। Next is describe pathophysiology of hypertension and angina. So इसके अंदर Hypertension की एंड एंजाइना की, इन दोनों की pathophysiology जो है वो लिखनी है। सो, सबसे पहले Hypertension होता क्या है, जब ब्लड प्रेशर जो है वो नॉर्मल प्रेशर से ज़्यादा हो जाता है, मतलब one twenty by eighty M M H G से ज़्यादा हो जाता है तो उसे Hypertension कहा जाता है। अब इसके टाइप्स क्या क्या होते हैं, जैसे कि प्राइमरी एंड सेकेंडरी Hypertension होते हैं, इसके कॉजेज़ क्या क्या होते हैं, इसकी पैथोजेनेसिस क्या रहती है, इसके साइंस एंड सिम्टम्स क्या होते हैं, इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं, इसका डायग्नोसिस किस तरीके से किया जाता है एंड देन इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। ये सब चीज़ें जो है वो pathophysiology के अंदर आती है। तो ये दोनों पॉइंट्स जो है वो हमें Hypertension के लिए और एंजाइना के लिए सारे के सारे पॉइंट्स लिखने हैं। अब एंजाइना क्या होता है, जो चेस्ट पेन होता है कि myocardial oxygen supply and demand में इम्बैलेंस होने की वजह से जो चेस्ट पेन होता है उसे एंजाइना कहा जाता है। अब एंजाइना के भी टाइप्स क्या होंगे, कॉजेज़ क्या होंगे, पैथोजेनेसिस क्या होगी, साइंस एंड सिम्टम्स क्या होंगे, कॉम्प्लिकेशंस क्या होंगे, डायग्नोसिस क्या होंगे एंड देन ट्रीटमेंट क्या होगा, ये सब हमें यहाँ पर लिखना है। Next question is discuss causes of cell injury. So cell injury के बहुत सारे कॉजेज होते हैं। अब ये क्वेश्चन टेन मार्क्स का है तो हमें एटलीस्ट टेन कॉजेज तो लिखने होंगे। सो जो टेन कॉजेज हो सकते हैं सेल इंजरी के वो हैं hypoxia, physical agents, chemicals and drugs, microbial agents, immunologic agents, nutritional derangements, psychological factors, idiopathic causes, developmental defects and sickle cell anaemia. ये सब जो हैं ये कॉजेज होते हैं सेल इंजरी के। नाउ सेक्शन सी के फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है कि classification of cancer. So cancer का क्या क्लासिफिकेशन जाता है, तीन टाइप्स के Cancer हो सकते हैं, carcinoma, sarcoma and leukaemia. And cancer जो है वो ट्यूमर की वजह से होता है, तो ट्यूमर जो है ये भी दो टाइप के हो सकते हैं, benign tumour and malignant tumour.
Next is explain pathophysiology of diabetes. तो pathophysiology इस टर्म का सिंपली मतलब होता है कि हमें सबसे पहले उस डिजीज़ की डेफिनेशन लिखनी है, देन उसके टाइप्स लिखने हैं, देन उसके कॉजेज़ लिखने हैं, देन उसकी पैथोजेनेसिस लिखनी है, देन उसके साइंस एंड सिम्टम्स क्या होंगे, देन उसके कॉम्प्लिकेशंस क्या होंगे, देन उसके डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं, देन उसका ट्रीटमेंट क्या होगा। ये सब चीज़ें इसके अंदर लिखनी होती हैं। तो सबसे पहले डायबिटीज़ हो, होती क्या है, जब ब्लड ग्लूकोज लेवल जो है वो इंक्रीज़ हो जाता है बॉडी के अंदर एंड इंसुलिन का प्रोडक्शन जो है वो इफेक्ट हो जाता है, तो इसे जो है डायबिटीज़ कहा जाता है। अब डायबिटीज़ की जो pathophysiology है, मतलब सारी की सारी चीज़ें जो है इसके बारे में वो लिखनी है। Next is what do you understand by meningitis, explain. So meningitis से हम क्या समझते हैं वो एक्सप्लेन करना है। तो मेनिंजाइटिस नॉर्मली होता क्या है, मेनिंजेस जो कि प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है ब्रेन की, उसका इन्फ्लामेशन होना जो है वो मेनिंजाइटिस कहलाता है। ये बैक्टीरिया या फिर वायरस के इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है। एंड यहाँ पर हमें पर्टिकुलरली pathophysiology नहीं पूछी है, तो हम मेनिंजाइटिस की डेफिनेशन लिख के देन उसके टाइप्स, कॉजेज एंड ट्रीटमेंट इतना ही लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है write about different types of hepatitis. तो सबसे पहले हेपेटाइटिस होता क्या है, इन्फ्लामेशन ऑफ लिवर जो होता है उसे हेपेटाइटिस कहा जाता है। अब जो अलग अलग टाइप्स की हेपेटाइटिस होती है उनके बारे में यहाँ पर लिखना है। तो हेपेटाइटिस ए होती है, बी होती है, सी होती है, डी होती है, ई होती है, इन सब के बारे में इसके अंदर लिखना है। Next is describe basic pathophysiology of asthma. So asthma क्या होता है, अस्थमा एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके अंदर जो एयरवे होता है वो इन्फ्लेम हो जाता है, मतलब सूज जाता है एंड नैरो हो जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में दिक्कत होती है। तो अस्थमा के बा अस्थमा की डेफिनेशन लिखनी है, उसके टाइप्स लिखने हैं, उसके कॉजेज़ क्या हो सकते हैं वो लिखने हैं, साइंस एंड सिम्टम्स लिखने हैं, कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या हो सकती है वो लिखनी है, देन डायग्नोसिस कैसे होता है, देन ट्रीटमेंट क्या होता है, ये सब चीज़ें इसमें लिखनी है। तो लास्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है write pathophysiology of epilepsy. So epilepsy की pathophysiology लिखनी है। सो एपिलेप्सी क्या होता है कि जो नर्व सेल एक्टिविटी होती है ब्रेन की वो कुछ रीज़न की वजह से डिस्टर्ब हो जाती है, तो एंड उसकी वजह से सीजर्स, कुछ झटके जो है वो आने लग जाते हैं, तो इसे एपिलेप्सी कहा जाता है। एपिलेप्सी को हिंदी में मिर्गी के दौरे कहा जाता है। तो ये एक नर्वस सिस्टम का डिसऑर्डर है। इसकी pathophysiology लिखनी है, मतलब इसके भी definition, types, causes, pathogenesis, signs and symptoms, complications, diagnosis and treatment जो है वो सब लिखना है। Next question is describe causes of urinary tract infection. So urinary tract infection के क्या क्या कॉजेज होते हैं वो यहाँ पर लिखने हैं। सो, क्या क्या कॉजेज हो सकते हैं इसके, जैसे कि पुअर पर्सनल हाइजीन हो गई, किडनी में स्टोन्स हो गए, डायबिटीज़ हो गई, problems emptying the bladder completely, मतलब ब्लैडर को एम्प्टी करने में दिक्कत होती है तो, या फिर यूरिन का जो फ्लो है वो किसी तरीके से ब्लॉक हो जाए, तो इन सब चीज़ों की वजह से जो है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस हो सकते हैं। Now next is discuss problems associated with osteoporosis. तो ऑस्टियोपोरोसिस से एसोसिएटेड क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं वो यहाँ पर लिखनी है। तो मेनली क्या होता है कि ऑस्टियो ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर बोन्स जो होती हैं वो वीक हो जाती हैं एंड ब्रिटल हो जाती है। मतलब मतलब नॉर्मली अगर कोई इंसान बैंड भी हो रहा है या फिर खांस भी रहा है तो उसी टाइम इतनी सी चीज़ की वजह से भी फ्रैक्चर हो सकता है। तो ये कुछ प्रॉब्लम है ऑस्टियोपोरोसिस से एसोसिएटेड, और भी प्रॉब्लम्स जो है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। Next is give principles of wound healing. तो वाउंड हीलिंग के क्या क्या प्रिंसिपल्स होते हैं, तो इसके अंदर दो रहते हैं प्रिंसिपल। एक तो प्राइमरी यूनियन जिसे हीलिंग बाय फर्स्ट इंटेंशन कहते हैं, इसका कुछ एक प्रोसीजर होता है वो कंप्लीट यहाँ पर लिखना है। देन दूसरा आता है सेकेंडरी यूनियन जिसे हीलिंग बाय सेकेंड इंटेंशन भी कह सकते हैं एंड इसका भी एक प्रोसीजर होता है, वो सब यहाँ पर लिखना है। सो ये हमने मार्च 2021 का complete question paper with solution discuss किया है। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड अगर आपको कोई भी डाउट हो या फिर आप किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हो तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप हमारा telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं pdf notes के लिए या फिर question paper वगैरह की फ़ोटो आपको चाहिए हो तो। सो थैंक यू इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए।